तो नमस्कार दोस्तो फिर एक बार आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल टेक्नोई से जे में मैं हूँ स्वदेश और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ स्काइप एप्लिकेशन के बारे में तो दोस्तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो यह जो स्काइप इसमें हमें बहुत सारे फिचर्स मिल जाते हैं इस एप्लिकेशन के सभी यूजेस हम आज वीडियो में देखेंगे कैसे यूज कर सकते हैं स्काइप को तो दोस video meetings बी कर सकते हैं और video pause भी कर सकते हैं तो दोस्तों आप स्काइब एप्लिकेशन को इंश्टॉल कर सकते हैं आपके PC में आपके Android device में किसी भी device में आप इसे इंश्टॉल कर सकते हैं आसानी से आप अगर Windows यूजर है तो आप Microsoft Store में जाकर इसे इंश्टॉल कर ले अगर आप Android user है तो आपको प्लेश्टोर में मिल जाएगा तो यह स्काइप तो जैसे ही आप पहले बार स्काइप ओपन करेंगे तो आपके सामने साइन इन आप्शन आ जाएगा तो आपको साइनिंग कर लेना है Microsoft अकाउंट से आपके Microsoft अकाउंट से तो Microsoft अकाउंट के से क्रेट करें और उसके यूजेस इसके बारे में मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है उसकी लिंक आपको डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगे आप वो देख लीजिए और बात में साइनिंग कर लेजिए मैंने पहले से क bluff WhatsApp करका है यहाँ आपको कुछ इसे success मिल जाते है मैं आपको बताता हूँ तो इसके मैंने बता दिये पहले ही तो आपको यहां मिल जाता है तो यहां आप वर्ड वाइड किसी से भी चैक कर सकते हैं गॡूप जैक कर सकते हैं आपको कर अबौन बिलता है call आप वो भी वर्डवाइड किसी से भी call कर सकते है voice call इस option से तो दोस्तो आप call कर सकते है एक skype user से free मतलब आप भी skype user है और जो जिससे आप phone करना चाहते है call करना चाहते है वो भी Skype user होना चाहिए अगर वो नहीं है तो यहसा भी आपको को एक Option मिल जाता है जिससे आप directly call कर सकते ही कोफिक फॉल उसके लिए आपको कुछ पेसे करने पड़ेगे को के स्काइब को स्काइब स्क्रेडित के लिए कि तो दोस्तों अगला आप्चन है एक यहाँ नोटिफिकेशन मिल जाएगे तो दोस्तों यहाँ और एक ओप्शन मिलेगा आपको मीट नाउ तो आप यहाँ से मीटिंग कर सकते हैं वीडियो मीटिंग तो आप जब इस पर किल्प करते हैं तो दोस्तों आपके सामने दो ऑप्शन आ जाते हैं होस्ट मीटिंग जॉइन मीटिंग आप मीटिंग भी जॉइन कर सकते हैं और होस्ट भी कर सकते हैं मीटिंग तो दोस्तों मैं आपको एक मीटिंग क्रेट करके दिखाता हूँ मैं होस्ट मीटिंग पर क्लिक करूंगा तो एक मीटिंग डेेट हो चाहेगी आप देख सकते हैं यहां से हिन्वाइट कर सकते हैं और आपको यहां चात भी मिल जाएगा वीडियो मीटिंग के दो रहाएं तो दोश्तो यहां और भी उप Question's है जैसे कि न्यूचार्त, न्यूचार्त में आप चाट कर सकते हैं वही option है, यहाँ आपको एक dial pad मिल जाएगा, जिसके साहिता से आप नमबर भी dial कर सकते हैं, call कर सकते हैं, यह सब features आपको यहाँ मिल जाएगे, यहाँ आप settings में जाकर, settings भी set कर सकते हैं, जैसे के accounts के आपके profile picture एड कर सकते हैं, Skype का ID चेंज कर सकते हैं, general आपको कुछ मिल यहाँ आप वो settings कर लीजिए, इस तरह आप यूज कर सकते हैं Skype, तो दोस्तों यहाँ इसे ही आपको कुछ features मिल जाते हैं, और आप इसके मदद से worldwide chat कर सकते हैं, group chat कर सकते हैं, call कर सकते हैं, और video meetings भी कर सकते हैं, तो दोस्तों यही ता कुछ इस वीडियो में, तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिजे, शेर कर दिजे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दिजे, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बाई बाई